Hello everyone, welcome to Commerce Adda 247। My name is Aman Mehta और आज हम सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर करने वाले हैं क्लास 11th के स्टूडेंट्स के लिए, जिसका नाम है जर्नल। और वन शॉट में करेंगे, एक बार में आपके दिमाग में सारे बेसिक्स को डाल देंगे। और ये चैप्टर इसलिए इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप अकाउंटिंग के अंदर जर्नल एंट्री करना जानते हैं, किसी भी चीज की जर्नल एंट्री कर सकते हैं, तो आप हर एक चीज कर सकते हैं अकाउंटिंग के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को और एंड तक बने रहिए, ये आपकी लाइफ डिसाइड कर सकता है। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं कि अकाउंटिंग के अंदर होता क्या है। अकाउंटिंग के अंदर रिकॉर्डिंग होती है ट्रांजैक्शंस और इवेंट की। क्या होता है? रिकॉर्ड करते हैं हम ट्रांजैक्शंस को और इवेंट को। ठीक है, अब ट्रांजैक्शंस क्या होती हैं सर और इवेंट क्या होते हैं? देखो भाई, English में डेफिनेशन तो आपकी बुक्स में भी लिखी है, आपके भेजे में बिल्कुल सही चीज डालना वो बहुत जरूरी है। तो ट्रांजैक्शन बेसिकली वो होती हैं जो बिजनेस में हम करते हैं, और इवेंट वो होते हैं जो हम करते नहीं है लेकिन हो जाते हैं। सर एग्जाम्पल दीजिए बेटा, अगर आप स्टॉक को परचेज करते हैं, कोई गुड्स है उनको परचेज करते हैं, सेल करते हैं, तो वो आप कर रहे हैं इसलिए वो ट्रांजैक्शन कहलाती है। लेकिन अगर प्रॉफिट होता है वो एक इवेंट है, क्लोजिंग स्टॉक आता है वो एक इवेंट है। आपने मान लो एक लाख रुपए का सामान खरीदा, इस साल भर में आप एक लाख रुपए का सामान बेचने वाले हो, आपने बेचा तो वो अस्सी हजार रुपए का बिका, बीस हजार का नहीं बिक पाया। क्या ये बीस हजार रुपए का जो क्लोजिंग स्टॉक था, क्लोजिंग स्टॉक मतलब जो एंड में गुड्स नहीं बिक पाते तो वो स्टॉक होता है क्लोज, क्लोजिंग टाइम पे, तो वो आपने क्या जानबूझ के किया कि आपने ऐसा करा कि बीस हजार बचा के रखेंगे? नहीं, बीस हजार रुपए का सामान नहीं बचाएंगे, ये बच गया, अपने आप हुआ, दैट इज कॉल्ड इवेंट। ठीक है, तो ट्रांजैक्शन वो जो हम करते हैं, इवेंट वो जो हो जाते हैं ट्रांजैक्शन करने की वजह से। तो इन दोनों को ही हम रिकॉर्ड करते हैं अकाउंटिंग के अंदर। और अकाउंटिंग में हम रिकॉर्ड कैसे करते हैं इन बिजनेस ट्रांजैक्शन को, जो कि मेजर की जा सकते हैं टर्म्स ऑफ मनी में। ठीक है, जो मनी के टर्म्स में, मॉनेटरी टर्म्स में जिसको हम मेजर कर सकते हैं उन्हीं को रिकॉर्ड करते हैं। सेकेंडली, इनका सोर्स डॉक्यूमेंट होना चाहिए, दैट दैट मींस कोई एविडेंस होना चाहिए कि ट्रांजैक्शन हुई है। आपने सामान खरीदा है, क्या आपके पास उसका बिल है, कैश मीमो है, कुछ तो होगा। अगर है तब उस चीज की एंट्री होगी, उसको बुक्स ऑफ अकाउंट में उसकी जर्नल एंट्री होने वाली है। सर जर्नल एंट्री क्या होती है? अभी चलो छोड़ो, जर्नल एंट्री नहीं बोलेंगे, अकाउंटिंग के अंदर रिकॉर्ड किया जाएगा फिलहाल, आप ये समझो। ठीक है, और फिर उसके बाद उसको जो जब ये दोनों कंडीशन फुलफिल हो जाती है उसको हम बुक्स ऑफ ओरिजिनल एंट्री में डालते हैं। किस में डालते हैं बेटा? Books of original entry. That means ऐसी बुक, ऐसा, ऐसी बुक जो जहां पर फर्स्ट टाइम, फर्स्ट टाइम किसी भी ट्रांजैक्शन या इवेंट को रिकॉर्ड किया जाता है। और ये बुक्स ऑफ ओरिजिनल एंट्री और कोई नहीं, आपकी जर्नल एंट्री की बुक है। यानी पहली बार जब कोई ट्रांजैक्शन है उसको मॉनेटरी टर्म्स में देखा जाए और उसके लिए कोई हमारे पास एविडेंस भी हो कि हाँ ये एक्चुअल में हुई है, तो उसको पहली बार जब हम रिकॉर्ड करते हैं तो वो जर्नल एंट्री के रूप में करते हैं। यानी हर चीज जो भी बिजनेस के अंदर हो रही है सबके लिए एक जर्नल एंट्री की जाती है। जर्नल एंट्री क्या है? रिकॉर्ड करना। किसको रिकॉर्ड करना? दो चीजों को रिकॉर्ड करना।
क्योंकि आप जो पढ़ते हो वो क्या है, वो है double entry book keeping system. तो दोनों एस्पेक्ट को रिकॉर्ड कर लेना ही जर्नल एंट्री है। किस तरीके से करते हैं देखते हैं। फिलहाल इसके बाद क्या होता है, जर्नल एंट्री के बाद प्रिंसिपल बुक्स में उसको ट्रांसफर किया जाता है, जिसको हम लेजर्स बोलते हैं, जिसको हम खाते बोलते हैं, अकाउंट्स बोलते हैं, जिसको आप सीखने आए हैं। तो ये तो हमारे आज का टॉपिक नहीं है, हमारा टॉपिक है ये बुक्स ऑफ ओरिजिनल एंट्री, यानी जब हम फर्स्ट टाइम रिकॉर्ड करते हैं, यानी हमारी जर्नल। तो यही सीखना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, जर्नल के बारे में जानते हैं। Journal is a book of prime entry. Prime मतलब सबसे पहले होने वाली, प्रमुख, पहले और प्रमुख रूप से होने वाली चीज। और अब book of original entry, original का मतलब पता है क्या होता है, जो फर्स्ट टाइम होता है। जैसे मान लो सोनू निगम ने एक गाना गाया फर्स्ट टाइम, तो जैसे वो गाना नहीं अभी मुझ में कहीं, तो वो क्या है, किसका गाना है, ओरिजिनली फर्स्ट टाइम किसने गाया था, उस सिंगर ने गाया था। तो ऐसे ही कोई ट्रांजैक्शन थी पहली बार जब लिखी गई, तो वो क्या है, books of original entry. Originally पहली बार जो लिखी गई थी, जहां पे लिखी जाती है, वो है हमारी क्या, journal. In which transaction are first recorded, जिसमें सबसे पहले रिकॉर्ड होती है इन अ क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर। ये ये इंपॉर्टेंट चीज है भाई, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, यानी जैसे जैसे जिस सीक्वेंस में ट्रांजैक्शन हुई है उसी सीक्वेंस में रिकॉर्ड होंगी। अगर आज मैंने कोई चीज, मान लो मैंने कोई सामान खरीदा है तो उसकी आज रिकॉर्डिंग होगी और उसकी जर्नल एंट्री आज लिखी जाएगी, और उसके बाद जो मैंने खरीदा उसके बाद लिखी जाएगी। ऐसा नहीं हो सकता कि 10 अगस्त की जो जर्नल एंट्री है वो मैं पहले कर दूं और 1 अगस्त की बाद में करूं, नहीं, गलत है। जर्नल एंट्री होती है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, एज पर द सीक्वेंस, जैसे जैसे ट्रांजैक्शन हैपन हुई है, घटना घटी है, वैसे वैसे रिकॉर्ड होगी। ठीक है, अब इसका फॉर्मेट अगर हम देखें तो भाई एक डेट का कॉलम होता है, एक पर्टिकुलर का कॉलम होता है, एक एलएफ का कॉलम होता है, डेबिट का अमाउंट और क्रेडिट का अमाउंट। दो इंपैक्ट मैंने आपको बोला, double entry book keeping system. आपके अकाउंटिंग के बुक का नाम ही यही है, double entry book keeping system. जो भी आप अकाउंटिंग सीखते हो वो डबल एंट्री के हिसाब से सीखते हो, यानी हर चीज का दो इंपैक्ट होते हैं, ये बताया जाता है। तो दो इंपैक्ट क्या क्या होते हैं आपने आई होप देख लिया होगा, डेबिट और क्रेडिट के रूल वाला चैप्टर जो हमने पढ़ा था, rules of debit and credit. अगर नहीं देखा तो आई बटन में जाकर देखिए, उसके बाद ही ये समझ में आने वाला है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी डेबिट क्रेडिट वाली चीजें होने वाली हैं, बहुत सारे रूल्स होने वाले हैं, मैं बताऊंगा लेकिन डिटेल में आप उसी वन शॉट को देखिए। ठीक है, तो डेबिट का अमाउंट कितना डेबिट हुआ और कितना क्रेडिट हुआ वो यहाँ पे लिखा जाता है। तो डेट में सिंपल सी बात है, जो आप ट्रांजैक्शन हुई है, आपने मान लो कोई सामान खरीदा है तो किस डेट पे हुआ वो यहाँ पे लिखी जाएगी, और जो जर्नल एंट्री वो यहाँ पे लिखी जाती है, जर्नल एंट्री यहाँ लिखी जाती है। ठीक है, और उस जर्नल एंट्री के दो इंपैक्ट होते हैं, एक डेबिट और एक क्रेडिट। डेबिट का अमाउंट इधर, क्रेडिट का अमाउंट इधर लिखा जाता है। सर ये एलएफ क्या है? एलएफ का मतलब होता है बेटा लेजर फोलियो। क्या होता है? Ledger folio. अभी मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको बताया कि जर्नल एंट्री होने के बाद प्रिंसिपल बुक में जाती है, यानी हमारे लेजर्स में जाती है।
ठीक है, लेजर्स में जाती है। आप खुद सोचो कि ये हमारी एक किताब है और ये दूसरी किताब है, इसमें जर्नल एंट्री और इसमें लेजर हो रहा है, बहुत सारे पेजेस हैं। अगर मैं इसको इसमें ट्रांसफर करूंगा तो यहाँ से जो जर्नल है, यहाँ से जो जर्नल है वो लेजर के किस पेज नंबर पे गई है, किस पेज नंबर पे गई है, तो वो पेज नंबर, ये जर्नल एंट्री जो यहाँ पे हम लिखेंगे वो जर्नल एंट्री लेजर में किस पेज नंबर पे गई है वो पेज नंबर यहाँ पे लिखा जाएगा, इसलिए लेजर फोलियो का यूज होता है। ठीक है, अब आपको ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि सर हमें ये भी लिखना पड़ेगा, नॉर्मली नहीं लिखना पड़ता, लेकिन फॉर्मेट में है तो आप फॉर्मेट में बना करके जरूर आएंगे इस कॉलम को, पतला सा कॉलम होता खाए पिए घर का। ठीक है, चलिए, तो I hope आपको समझा दी कि जर्नल एंट्री है क्या। मैंने आपको बता दिया फॉर्मेट कैसा होता है, कहाँ पे जर्नल एंट्री लिखी जाती है, कौन कौन से कॉलम होते हैं, और जब जर्नल एंट्री लिखते हैं तो उसके नीचे एक और चीज़ लिखी जाती है यहाँ पर ब्रैकेट्स में, जिसको हम बोलते हैं नरेशन। क्या बोलते हैं भाई? नरेशन। क्या होती है? बेसिकली जर्नल एंट्री को समझाया जा रहा है। जर्नल एंट्री जो आपको दिख रही है, ये चीज डेबिट हुई, ये चीज क्रेडिट हुई, उसके बारे में बताना पड़ता है कि एक्चुअल में हुआ क्या है, क्योंकि बहुत सारी जर्नल एंट्री सेम भी दिख सकती हैं, तो उसको समझाने के लिए नरेशन लिखी होती है। और इसीलिए हम क्या बोलते हैं, ये जो जर्नल एंट्री है, accounting है, accounting क्या है, ये लैंग्वेज ऑफ बिजनेस है। समझ में आ रही है बात? चलिए, तो जर्नल एंट्री के बारे में अगर हम पढ़ें तो जर्नल एंट्री के लिए दो अप्रोचेज हैं सेम, जो हमने पढ़ा है किसमें, हमने पढ़ा है रूल्स ऑफ डेबिट क्रेडिट में, तो वही रूल्स ऑफ डेबिट क्रेडिट की अप्रोचेज हैं, जैसे ट्रेडिशनल अप्रोच और मॉडर्न अप्रोच। ठीक है, ट्रेडिशनल अप्रोच और मॉडर्न अप्रोच। इसके अंदर आपके तीन अकाउंट होते हैं, एक होता है पर्सनल अकाउंट, एक होता है रियल अकाउंट, एक होता है नॉमिनल अकाउंट। यहाँ पे आपके पांच तरह के अकाउंट होते हैं। ठीक है, असेट होता है, लायबिलिटी होता है, और इसी के साथ कैपिटल लिख लेते हैं हम, फिर एक्सपेंसेस या लॉस होते हैं, फिर इनकम या फिर गेन या फिर प्रॉफिट, कुछ भी बोल लो। तो इन सब के लिए फॉर्मूले होते हैं। पर्सनल के लिए बात करते हैं, पर्सनल जो अकाउंट होते हैं वो पर्सन से रिलेटेड होते हैं, रियल अकाउंट असेट से रिलेटेड होते हैं, नॉमिनल अकाउंट किससे रिलेटेड होते हैं, नॉर्मल नॉमिनल अकाउंट होते हैं एक्सपेंसेस और इनकम, प्रॉफिट और गेन से रिलेटेड। ठीक है, तो ये चीज समझ में आ रही है आपको। चाहे आप इस अप्रोच से काम करें, चाहे आप मॉडर्न अप्रोच से काम करें, आसान है। मैं आपको अभी इनिशियल स्टेज पे बोलूंगा आप इससे काम करें, चाहे आप कैसे भी एंट्री करोगे, दोनों दोनों मेथड, दोनों अप्रोचेस आपको सेम रिजल्ट देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे मैं आपको फिर से एक बार रिमाइंड करा दूं, असेट बढ़ती है तो डेबिट होता है, घटती है तो क्रेडिट होता है, लायबिलिटी बढ़ती है तो क्रेडिट होता है, घटती है तो डेबिट होता है, एक्सपेंसेस क्या होते हैं, डेबिट होते हैं, और इनकम क्या होती है, क्रेडिट होती है।
फिलहाल ये ध्यान रखो। और जब राइट ऑफ करेंगे तो इसका अपोजिट हो जाएगा, एक्सपेंसेस को राइट ऑफ करेंगे तो क्रेडिट कर देंगे यानी खत्म करते वक्त, और इनकम को खत्म करेंगे तो डेबिट कर देंगे, वो बात की बात है। फिलहाल समझते हैं आगे धीरे धीरे करके, एक एक एग्जाम्पल लिया है उसको करते हुए चलते हैं, आपको समझ में आ जाएगा और बिल्कुल रूल्स के हिसाब से चलेंगे, ठीक है, रूल्स के हिसाब से चलेंगे, मजा आएगा। चलिए, तो सबसे पहले Sonu started business and introduced capital of rupees one lakh. तो देखो सबसे पहली चीज तो ये कि हमें क्या करना पड़ेगा, हमें अच्छे से समझना पड़ेगा कि दो इंपैक्ट हो क्या रहे हैं, एक डेबिट होगा एक क्रेडिट होगा, ठीक है, विद सेम अमाउंट। तो देखो ध्यान से, <clears throat> तो सबसे पहली चीज क्या है भाई कि एक तो कैपिटल नाम की एक लाइबिलिटी है, इंटरनल लाइबिलिटी, वो इंक्रीज हो रही है। और क्या दिया जा रहा है भाई, कैश दिया जा रहा है, कुछ भी नहीं बताया तो कैश दिया होगा, कैश दिए, कैश भी इंक्रीज हो रहा है, कैश एक असेट है, असेट इंक्रीज होगा तो क्या होगा बेटा, डेबिट करेंगे, ठीक है। और कैपिटल एक लाइबिलिटी है, इंक्रीज होगा तो क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। तो हमेशा ध्यान रखें कि जब भी आप जर्नल एंट्री लिखेंगे तो सबसे पहले डेबिट करेंगे, उसके बाद क्रेडिट करेंगे। अभी धीरे धीरे आदत पड़ जाएगी, पहले डेबिट करेंगे फिर क्रेडिट करेंगे। तो डेबिट क्या हो रहा है, कैश अकाउंट। तो लिखो कैसे लिखते हैं वो ध्यान से देखो, कैश अकाउंट, ठीक है, कैश अकाउंट और स्पेस देकर के यहाँ पे लिखो डेबिट, ठीक। अब ये डेबिट हो गया तो नीचे वाले के लिए क्रेडिट लिखना जरूरी नहीं है, अंडरस्टूड है। तो अब यहाँ पे थोड़ा सा गैप दोगे, इतना स्पेस छोड़ो और लिखो यहाँ पे टू, क्या क्या क्रेडिट करना है, कैपिटल, तो लिखो कैपिटल अकाउंट, कैपिटल अकाउंट। समझ में आ रही है, ये लाइन ऐसे छोड़ मत देना, ऐसे लिखा जाएगा। अब मान लो जो कैपिटल कितने है, एक लाख रुपए, तो एक लाख रुपए कैश डेबिट हुआ तो इसके सामने लिखो कैपिटल डेबिट अमाउंट में एक लाख रुपए, और कैपिटल क्रेडिट हुई तो क्रेडिट वाले कॉलम में लिखो एक लाख रुपए। और यहाँ पे आप क्या लिखोगे, नरेशन लिखोगे। नरेशन कहाँ से शुरू होती है, बीइंग से शुरू करते हैं नॉर्मली, वैसे भी कर सकते हो, being capital introduced by Sonu, बस लिख दिया। अच्छा, अब मैं आपको जेन्युइनली बताऊं, ये जो अभी मैंने आपको नरेशन लिख के दिखाई है, अब यहाँ पे देखो ये जो हुआ है ना उसको एक्सप्लेन किया है कि क्या किया है, सोनू ने कैपिटल इंट्रोड्यूस करी है, या फिर आप लिख सकते हो। और ये कुछ पत्थर की लकीर नहीं है। मैं जब इलेवेंथ क्लास में था मेरे को बहुत प्रॉब्लम होती थी कि नरेशन कैसे लिखूं, कई बच्चों की English वीक हो सकती है इस वजह से प्रॉब्लम हो, कई बच्चों को समझ में ना आए लिखें क्या। तो मैं आपको बताऊं, यहाँ पर बस आपको एक्सप्लेन करना जरूरी नहीं है जो मैंने लिखा है being capital introduced by Sonu, आप ये भी लिख सकते हो being business started with cash, ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हो। तो वो भी बात समझ में आ रही है आपको। अल्टीमेटली करना क्या है, आपको ये जर्नल एंट्री को समझाना है, ठीक है। तो बस इससे ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है आपको।
चलिए तो स्टार्ट करते हैं आगे। दूसरा आता है परचेज्ड फर्नीचर। हमने क्या करा है, चिंटू से फर्नीचर परचेज करा है, पेड इन कैश। हमने दस हजार रुपए देकर के कैश भी क्या कर लिया, हमने कैश दिया है और फर्नीचर लिया है। अब फर्नीचर परचेज करा है तो हुआ क्या, दो चीजें आई यहाँ पे, एक तो फर्नीचर, ठीक है, फिर क्या आया, कैश दिया है हमें तो कैश आया। तो फर्नीचर इंक्रीज हो रहा है और कैश जा रहा है, डिक्रीज हो रहा है, तो कैश एक असेट है, असेट कम हो रही है तो क्रेडिट करेंगे, और फर्नीचर भी एक असेट है, असेट इंक्रीज हो रही है तो डेबिट करेंगे। तो पहले हमें क्या लिखना है, डेबिट लिखना है, तो लिखेंगे furniture account dot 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 debit, फिर थोड़ा सा स्पेस देके लिखेंगे यहाँ पे टू, ऐसे यही स्टाइल है भाई, टू कैश अकाउंट, कितना, दस हजार रुपये डेबिट साइड में, और थोड़ा सा नीचे करके लिखेंगे दस हजार रुपये क्रेडिट साइड में, और यहाँ पे क्या लिखोगे, being furniture purchased for cash. मेरे को जब प्रॉब्लम होती थी ना तो मैं एक नोटिस करता था कि भाई बीइंग लिखना है और जो भी वर्ब आएगी वो थर्ड फॉर्म आएगी, मैं तो ऐसे याद रखता था। अब अपना स्टाइल खुद बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आता है पेड रेंट। हमने क्या करा भाई, रेंट पे किया है। क्या करा है, रेंट पे किया है। रेंट क्या है, रेंट पे किया है। पे करेंगे तो कैश भी जाएगा यहाँ पे, तो भाई बोलने की भी जरूरत नहीं क्या होगा। रेंट को पे करोगे, पेमेंट करोगे तो पैसे ही तो दोगे। ऐसे पुराना टाइम तो चल नहीं रहा, गेहूं दे दिया, ठीक है, सोने की अशरफियां दे दी, ऐसा तो होगा नहीं। चलो भाई, तो कैश रेंट की पेमेंट करोगे तो रेंट हमारा खर्चा है, एक्सपेंस है ना, और एक्सपेंसेस क्या होते हैं अभी बताया मैंने, एक्सपेंसेस डेबिट होते हैं। और कैश जब रेंट पे करोगे तो कैश कम हो जाएगा, और कैश कम होगा, कैश एक असेट, एसेट कम होती है तो क्रेडिट करते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, जब भी ट्रांजैक्शन को पढ़ रहे हो, चाहे लेजर बनाना हो, चाहे जर्नल एंट्री करनी हो, बार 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 यही बोलो, रेंट एक एक्सपेंस, एक्सपेंस होगा तो डेबिट करेंगे और रेंट पे करेंगे तो कैश जाएगा, कैश एक असेट, एसेट कम होती है तो क्रेडिट करते हैं। ऐसे जैसे रैप गाते हो ना तुम लोग, यो यो हनी सिंह और बोहेमिया और रफ्तार और पता नहीं क्या क्या एम बनता है, वो सब कुछ यहाँ पे लगा दो भाई। कैसे आपकी Accounting अच्छी नहीं होगी, मैं फिर मतलब मैं देख लूंगा फिर हंड्रेड परसेंट मैं आपको गारंटी देता हूँ। अगर आप इतनी शिद्दत डाल देंगे ना अपने सब्जेक्ट के अंदर, आपको हंड्रेड परसेंट Accountancy आ जाएगी, ठीक है। तो चलिए अब डेबिट पहले करना है तो rent account, rent account debit to cash account. अगर बैंक से पेमेंट करोगे तो बैंक कम हो रहा होगा तो बैंक अकाउंट लिख देंगे। कितना, तीन हजार रुपए।
समझ में आई बात? तो लिखो यहाँ पे बीइंग रेंट पेड, बस इतना ही लिखना है। समझ में आ रही है बात? अगले एग्जाम्पल पर चलते हैं। अगला आता है purchase of goods for five thousand against cheque. अब चेक के थ्रू गया है तो दैट मीन्स हमने बैंक अकाउंट का यूज करा, हमने कैश नहीं दिया, हमने बैंक अकाउंट का यूज करा है। अब हमें ये देखना है परचेज गुड्स, तो भाई गुड्स की बात हो रही है। देखो गुड्स, अब हमने परचेज तो फर्नीचर भी करा था, अभी इससे पहले हमने एक जर्नल एंट्री करी फर्नीचर परचेज करने की। बेटा दोनों एंट्रीज में फर्क है, यहाँ पे परचेज करना अलग बात पड़ रही है और वहां पे परचेज करना अलग बात पड़ रही है। वहां पे हम परचेज कर रहे हैं तो हम फर्नीचर अकाउंट को क्या कर रहे हैं बेटा, डेबिट कर रहे हैं। यहाँ पर जो गुड्स हैं, जर्नल एंट्री जब आप देखते हैं तो जो गुड्स हैं वो असेट है नो डाउट, बट ये क्या है, ये प्रॉफिट कमाने के लिए हम कर रहे हैं। फर्नीचर खरीद रहे हैं तो वो प्रॉफिट कमाने के लिए नहीं कर रहे हैं, वो अपने ऑफिस में रखेंगे, उस पर कस्टमर वगैरह आएंगे, बैठेंगे, क्लाइंट आएंगे, वो बैठेंगे, मीटिंग्स होंगी, सब कुछ होगा। Ultimately they are indirectly supporting us. लेकिन गुड्स जो हैं, गुड्स ऐसी चीज़ हैं जो हमें डायरेक्टली सपोर्ट करते हैं। तो गुड्स को खरीदना बेचना ये सब क्या है, ये अब असेट्स के दायरे से बाहर जाकर के इसको एक्सपेंस और इनकम में कंसीडर किया जाता है। क्या किया जाता है, एक्सपेंस और इनकम में कंसीडर किया जाता है। तो गुड्स खरीदूंगा तो मेरा खर्चा है और गुड्स बेच दूंगा तो मेरी इनकम है। आ रही है बात समझ में? गुड्स खरीदूंगा तो मेरे लिए क्या है, खर्चा है। और अब इस गुड्स को खरीदने को जो बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं परचेज। तो यहाँ पे अब परचेज अकाउंट आएगा, क्या आएगा बेटा, परचेज अकाउंट आएगा। ये क्या है बेटा, एक्सपेंस है, और ये एक्सपेंस है तो एक्सपेंस क्या होते हैं बेटा, डेबिट होते हैं। सर फर्नीचर भी तो परचेज करा था, तो वहां पे परचेज अकाउंट क्यों नहीं लिखा? भाई नहीं लिखते, हमेशा ध्यान रखो, मेनली अगर हम किसी प्रोडक्ट में डील कर रहे हैं तो ज्यादातर हम क्या खरीदेंगे बेचेंगे, वही प्रोडक्ट जिसमें हम डील कर रहे हैं। अगर एक हलवाई की बात करें तो वो क्या मिठाई ही तो बेचेगा, समोसे ही तो बेचेगा, तो उसका स्टॉक है। तो अगर हम परचेज अकाउंट लिख रहे हैं, इसका मतलब यही है कि वो बिजनेस जिस भी चीज में डील करता है, दैट मींस वो अपने स्टॉक को परचेज कर रहा है। क्या कर रहा है, स्टॉक को परचेज कर रहा है, और परचेज कर रहा है अगेंस्ट चेक, तो उसका बैंक अकाउंट का जो बैलेंस है वो कम हो जाएगा। बैंक भी एक असेट है, असेट कम होती है तो क्या करते हैं बेटा, क्रेडिट करते हैं। तो मैं क्या जर्नल एंट्री करूंगा यहाँ पे, अब मैं यहाँ पे गुड्स या स्टॉक नहीं लिखूंगा, मैं लिखूंगा यहाँ पे परचेज। क्या लिखूंगा, Purchase account debit to bank account, लिखूंगा मैं बीइंग गुड्स परचेज्ड, है ना, बाय चेक।
कितना? पांच हजार रुपए, पांच हजार रुपए। बात समझ में आ रही है? और अगर आप इसको मॉडर्न अप्रोच ना चुन करके आप इसके लिए ट्रेडिशनल अप्रोच चुनते हो तो वो भी देखो, बैंक एक असेट है, असेट क्या है? रियल अकाउंट है, रियल अकाउंट है। और रियल अकाउंट के लिए क्या रूल होता है? Debit what comes in, credit what goes out. तो बैंक से पैसा जा रहा है, गोज आउट, तो क्रेडिट कर दिया। और परचेज के लिए क्या लगेगा? परचेज एक नॉमिनल अकाउंट है, एक्सपेंसेस से रिलेटेड है ना, इसलिए तो नॉमिनल अकाउंट है। नॉमिनल अकाउंट जो एक्सपेंसेस होते हैं उसके लिए रूल क्या बताया? Debit all expenses and loss, credit all income and gains. तो फिर हमने इस वजह से परचेज को डेबिट किया है। तो वो थोड़ा ना ऐसे घूम जाता है। मॉडर्न अप्रोच हमें सीधा बोलती है, एक्सपेंस एट डेबिट करो, असेट बढ़ रही है डेबिट करो, असेट घट रही है क्रेडिट करो। तो इसलिए मैंने आपको मॉडर्न अप्रोच दी है कि पहले आप मॉडर्न अप्रोच से प्रैक्टिस करो और ट्रेडिशनल अप्रोच आपको अपने आप आ जाएगी। और जब आपने जर्नल एंट्री लिखी अपना मुंह बंद कर लो, मुंह बंद कर लो, किसको क्या पता, मैं बोल रहा हूँ तभी तो आपको पता चला मैंने डेबिट ट्रेडिशनल से करा या मॉडर्न से करा। किसी से भी करो डेबिट तो डेबिट वही होगा जो होना चाहिए, ठीक है। बस गलत मेथड मत लगाना, गलत रूल मत लगाना, दोनों ही अप्रोचेस चलेंगे अपने को। आगे बढ़ते हैं, अगला आता है sold goods for twenty five thousand against cheque. Cheque मतलब मैंने सामान बेचा और मुझे चेक के थ्रू पेमेंट मिली, यानी मेरे बैंक अकाउंट में पैसा आया है। तो यहाँ पर मैंने जैसा बोला गुड्स के लिए परचेज कर, करोगे तो गुड्स परचेज अकाउंट आएगा। इसलिए अब यहाँ पे सेल करोगे तो सेल हमारी हमारी इनकम है, सेल्स क्या है हमारी इनकम है। और इनकम क्या होती है बेटा? इनकम डेबिट होती, क्रेडिट होती है, बताया था मैंने आपको। इनकम होगी जिस दिन तो वो क्रेडिट हो जाएगी। और इससे मेरे पास पैसा आ रहा है बैंक में तो बैंक अकाउंट हमारा इंक्रीज हो जाएगा। बैंक एक असेट है, असेट बढ़ती है तो डेबिट होता है। तो लो भाई bank account dot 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 debit to sales account. आई बात समझ में? कितना? ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। आसान है, चले आगे। अगला एग्जांपल, पेड सैलरी, सैलरी दी, सैलरी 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 क्या हमारे लिए? सैलरी भी हमारा खर्चा है, यानी एक्सपेंस है। एक्सपेंस क्या होते हैं? डेबिट होता है। एक्सपेंस क्या होता है? डेबिट होता है। बाय चेक, चेक के थ्रू दिया तो बैंक अकाउंट हमारा कम हो रहा होगा। बैंक एक असेट असेट कम होती है तो क्रेडिट करते हैं। हर चीज़ फिट होती जा रही है भाई, एक डेबिट एक क्रेडिट। अब कई एंट्रीज होती है जिसमें एक से ज़्यादा डेबिट एक से ज़्यादा क्रेडिट होता है, उनको हम क्या बोलते हैं? ये तो सिंपल जर्नल एंट्री, उनको बोलते हैं कंपाउंड जर्नल एंट्री, ठीक है। वो भी करेंगे, टेंशन मत लो, धीरे धीरे, है ना। पहले तो भाई नॉर्मल चीज़ें कराई जाएंगी, पहले ही मेन विलन दिखा देंगे तो डर नहीं जाओगे आप। विलन तो कुछ है ही नहीं भाई, ये मैं बता रहा हूँ आपको, यही आपके ज़िंदगी में आपको हीरो बनाएगा। Salary account debit to bank account, और मैं क्या लिखूंगा? बीइंग सैलरी paid by cheque कितना? पचास हजार। ठीक है, चलिए जी, ये वाला भी हमें समझ में आ गया। भाई जहाँ समझ में ना आए कमेंट बॉक्स आपका है, आपका हक बनता है हम पे, एक ही परिवार है भाई अड्डा 24/7 का Commerce चैनल, तो आप हमसे पूरे हक से पूछ सकते हैं सर समझ में नहीं आया प्लीज बता दो, हम बता देंगे। ठीक है, आइए फिर क्या, इंटरेस्ट रिसीव्ड, इंटरेस्ट, अब भाई ब्याज, ब्याज सुना ना, पैसा किसी को उधार दो तो उससे फिर इंटरेस्ट ले सकते हो, ब्याज ले सकते हो। अब भाई पैसा मिलना, रिसीव करना तो इनकम ही होता है। खर्चे हमेशा पे किए जाते हैं और इनकम हमेशा रिसीव की जाती है। ठीक है, तो हमें इनकम मिली है, इनकम तो भाई हम इंटरेस्ट हमारी क्या है, इंटरेस्ट हमारी इनकम है। ठीक है, और इनकम क्या होती है, क्रेडिट होती है। और पैसा आ रहा है, कैश लिखा ऊपर, कैश, कैश आ रहा है, कैश एक असेट, एसेट बढ़ेगी तो डेबिट होगा, कैश बढ़ रहा है ना हमारे पास, तो बस कैश अकाउंट डेबिट, स्पेस छोड़ा, टू लिखा, लिखा इंटरेस्ट अकाउंट, लिखो being interest received in cash, क्या एक हजार रुपए। साथ साथ करते चलो, अब मजा आता रहेगा, धीरे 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 चीजें और करेंगे, प्रैक्टिस सेशन भी लगाएँगे, आपको समझ में आएगा। ठीक है, अभी आपके एकदम शुरुआत है तो बेसिक स्ट्रॉन्ग करने जर्नल एंट्री में बहुत जरूरी है। अगले, अगले टॉपिक पे चलते हैं, अगले एग्जाम्पल पे चलते हैं। Received cash for ten thousand from debtor Amit. Amit एक डेटर है हमारे, डेटर मैंने आपको समझा बेसिक्स, भाई जिसने नहीं पढ़े प्लीज जाकर के शुरू से वन शॉट देखना शुरू कर दो, प्लेलिस्ट बनी हुई है, आई बटन में सारे लिंक मिल जाएँगे जो भी रेलिवेंट टॉपिक्स हैं उसके। ठीक है, तो भाई जब आपके हाथ में हर एक चीज परोसी जा रही है तो आप अच्छे से पढ़ लो भाई, आपके पास बहाना अब नहीं है कि हमारे पास रिसोर्सेज नहीं है, हमें कोई पढ़ाने वाला नहीं है। Commerce Adda247 आपको पढ़ा रहा है, हर एक बच्चे को इंडिया में पढ़ा रहा है, तो प्लीज उस पर ध्यान दीजिए। ठीक है, तो डेटर के बारे में मैंने आपको कहा, डेटर वो इंसान होता है जिसको हमने सामान उधार बेचा होता है और उससे पैसा लेना होता है। ठीक है, तो चलिए डेटर हमारी असेट होता है ऑब्वियसली, तो डेटर वैसे डेटर नहीं, अमित वर्ड यूज करेंगे हम, अमित का अकाउंट है, डेटर तो बहुत सारे होंगे ना, तो जो अमित है वो हमारा डेटर है, एसेट है। एसेट अब पैसा दे देगा तो वो हमारा डेटर नहीं रहेगा, यानी हमारी एसेट कम हो रही है, तो इसको मैं क्या करूंगा, क्रेडिट करूंगा, क्योंकि डेटर जा रहे हैं, पैसा दे करके कह रहे हैं बाय बाय, अब हम तुम्हारे डेटर नहीं रहे। और कैश रिसीव हो रहा है, कैश रिसीव होगा तो पैसा बढ़ रहा है, पैसा एक असेट है, असेट बढ़ती है तो डेबिट करते हैं। तो लिखो भाई cash account debit to Amit. अब देखो या तो ऐसे, ऐसे आप अमित लिख लो, या फिर आपको अमित अकाउंट लिख दिया ना तो बेटा ये गलत है, ऐसे आप अमित अकाउंट नहीं लिख, या तो अमित लिख के छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, या फिर आप लिखो अमित अकाउंट। इतना एफर्ट कौन लगा, सीधे अमित लिख सकते थे आप, है ना। कितना मिला, दस हज़ार रुपये मिला, दस हज़ार रुपये मिला। चलो लिखो फिर, being amount received from Amit. ठीक है भाई, समझते जा रहे हो, अगले टॉपिक पे चलो। पेड टू अ क्रेडिटर, हमने एक क्रेडिटर को पे करा है जिसका नाम सुजीत है, पांच हजार रुपये। अब क्रेडिटर सुजीत लाइबिलिटी है, अब ये पे, इसको हम पे कर रहे हैं, हमारी लाइबिलिटी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। लाइबिलिटी कम होती है तो क्या करते हैं, डेबिट करते हैं। और पे कर रहा हूँ तो पैसा दे रहा हूँ ना, तभी तो पे, तभी तो उसको पेमेंट बोलते हैं। अब पैसा दे रहा हूँ तो ये भी डिक्रीज हो रहा है। अब कैश एक असेट है, असेट डिक्रीज होती है तो क्या करते हैं बेटा, क्रेडिट करते हैं। तो लिखो सुजीत, सुजीत अकाउंट लिख सकते हो या सुजीत लिख के ऐसे डेबिट कर दो, टू कैश अकाउंट। लिखो being payment made to Sujit, payment made, देखो फिर से थर्ड फॉर्म आ रही है, पांच हजार और पांच हजार। ठीक है भाई, समझ में आता जा रहा है तो भाई कमेंट करके बताते रहो, सेशन को शेयर करो, लाइक करो भाई, सारे एफर्ट्स आपके लिए पूरी टीम लगा रही है, तो भाई अब आपका क्या कर्तव्य बनता है, मोटिवेट करते रहना। ठीक है, टेंथ एग्जाम्पल पे चलते हैं। Bought goods for five thousand plus L लगा हुआ है, plus G C G S T S G S T. अब मैंने आपको जी एस टी भी पढ़ाया हुआ, तो जी एस टी वाली एंट्री भी आपको समझ में आनी चाहिए, ठीक है, वो भी वन शॉट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो देखते चलो, देखते चलो। जीएसटी भाई वहां पे अगर जीएसटी की समझ होगी तभी तो यहाँ पे आप जर्नल एंट्री कर पाओगे। तो मैंने आपको बताया था ये बॉट, बॉट मतलब परचेज करना, तो परचेज कर रहे हैं, परचेज डेबिट, तो परचेज पे लगने वाला टैक्स भी डेबिट होगा, ये बात मैंने आपको बताई थी रट्टा मारने के पॉइंट से भी। तो यहाँ पे परचेज आ रहा है, परचेज क्या है हमारे लिए, एक्सपेंस है, अब आपको बॉट दिखा तो बॉट अकाउंट मत लिख देना, परचेज ही लिखना भाई। एक्सपेंस क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा। और हमने क्या करा भाई, यहाँ पे पैसा गया होगा हमारा, कैश जा रहा है परचेज करने पे, तो क्या हो जाएगा, ये क्रेडिट हो जाएगा। तो अब देखो जर्नल एंट्री होगी, परचेज डेबिट तो परचेज पे लगने वाला जो C G S T S G S T वो भी डेबिट होगा। और परचेज पे कौन सा जीएसटी लगता है, इनपुट लगता है भाई, तो लिखो परचेज अकाउंट डेबिट, लिखो इनपुट सीजीएसटी अकाउंट डेबिट, लिखो इनपुट एसजीएसटी अकाउंट डेबिट, और अब क्या दोगे भाई, कैश अकाउंट। नरेशन क्या लिखोगे, being goods purchased and CGST and SGST paid at the rate six percent each. ठीक है, ऐसे लिख देना। पांच हजार रुपये पर छह परसेंट, तो five thousand into six percent, zero zero cancel, और तीन सौ रुपये आ रहा है। तो भाई पाँच हजार तीन सौ रुपये, तीन सौ रुपये, तो कितना कैश गया होगा, छप्पन सौ रुपये कैश गया होगा। कितना कैश गया होगा, छप्पन सौ रुपये कैश गया होगा। ऐसे ही सेल्स के लिए भी एक एग्जांपल ले लेते हैं ग्यारहवें नंबर पे। Sold goods for cash for six thousand, हमने सामान बेचा छः हज़ार रुपये का, चार्ज सी जी एस टी और एस जी एस टी। अभी कुछ केसेस ऐसे होते हैं जहां पर भाई आपको नहीं बोला गया कैश दिया है नहीं दिया है, तो उसमें हम उधार मान लेते हैं, वो अभी हम उस चीज़ से साइड होकर के काम कर रहे हैं, ठीक है। वो जब आएगा तो मैं आपको समझा दूंगा, ठीक है। अभी फिलहाल हम मानते हैं कि कैश मिल रहा है फिलहाल के लिए, अभी भाई बेसिक क्लास है वन शॉट के अंदर, तो आप ऐसे परेशान मत हो, ठीक है। तो देखो परचेज डेबिट तो परचेज पे लगने वाला जीएसटी भी डेबिट, अब सेल्स क्रेडिट तो सेल्स पे लगने वाला जीएसटी भी क्रेडिट, सेल्स क्रेडिट तो सेल पे लगने वाला जीएसटी भी क्रेडिट। अब परचेज पे इनपुट लगता है तो सेल पे आउटपुट सीजीएसटी एसजीएसटी लगेगा, ठीक है। तो सेल एक इनकम है और इससे क्या होगा, कैश आ रहा है, तो कैश एक असेट है, असेट आएगा इंक्रीज होगा तो डेबिट करेंगे to sales account, to output CGST account, to output SGST account, लिखो being Goods sold and output, output लिखने की जरूरत नहीं वैसे, CGST and SGST received. कितना? 6000 पे 6% यानी, यानी 360 रुपए। तो 6000 तो सेल हो गई, 360 और 360 क्या हो गया? 6720 रुपए, इतना रिसीव हुआ होगा। ठीक है, तो ये भी हमने समझ लिया। अब आगे बढ़ते हैं, डिस्काउंट पढ़ते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और जो आपके पेपर में जर्नल एंट्री वाले चैप्टर में से कुछ आएगा तो डिस्काउंट जरूर आएगा, ध्यान से समझना। डिस्काउंट कितने तरह का होता है पहले तो ये देख लेते हैं। डिस्काउंट ना दो तरीके का होता है, एक होता है ट्रेड डिस्काउंट, एक होता है कैश डिस्काउंट। और इन दोनों का फर्क समझना भी बहुत ज़रूरी है। ट्रेड मतलब व्यापार करना, यानी जब हम व्यापार कर रहे हैं यानी खरीद रहे हैं और सामने वाला बेच रहा है सामान, उस टाइम पे जो डील कर ली हमने, वो कहते हैं दस हज़ार रुपये का प्रोडक्ट है, अरे नहीं थोड़ा ठीक ठीक लगा लो, साढ़े आठ हज़ार देंगे हम। उसने कहा ठीक है चलो साढ़े आठ हज़ार। तो डीलिंग हुई है, दस हज़ार रुपये की चीज़ जो थी वो साढ़े आठ हज़ार रुपये में तय हुई है, तो पंद्रह सौ रुपये जो इस टाइम पे हुआ वो क्या है बेटा, ट्रेड डिस्काउंट है। लेकिन जब ठीक है, कैश डिस्काउंट वो होता है जो at the time of payment होता है, at the time of payment. तो साढ़े आठ हज़ार रुपये जब हम पे करेंगे और इस टाइम पे बोला कि भाई मैं आठ हज़ार रुपये दूँगा, तो बेटा ये जो पाँच सौ रुपये है ये डिस्काउंट कैसा है बेटा, कैश डिस्काउंट है। और हमेशा ध्यान रखो ये पंद्रह सौ रुपये जो ट्रेड डिस्काउंट है ये रिकॉर्ड नहीं होगा। आप जर्नल एंट्री सिर्फ आठ हज़ार पाँच सौ की करोगे ना, ये पंद्रह सौ दिखेगा ना ये दस हज़ार रुपये दिखेगा। आप सीधे जर्नल एंट्री, क्योंकि जो फाइनल अमाउंट ऑफ ट्रांजैक्शन है वो यही फाइनलाइज हुआ था, इतने का हुआ। अब उसके बाद ये पाँच सौ रुपये जो है कैश डिस्काउंट ये रिकॉर्ड होगा, क्योंकि जो ट्रांजैक्शन थी वो साढ़े आठ हज़ार रुपये पे पहले फाइनल है। अब अगर और नहीं दोगे तो ये जो पाँच सौ रुपये का तो फायदा दिखाएँगे ही ना।
अब हमने डिस्काउंट के बारे में पढ़ ही लिया है, तो अब शुरू करते हैं एक और एग्जाम्पल को करना, जिससे आपको अच्छे समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से हम डिस्काउंट की एंट्रीज कर सकते हैं और सेल परचेज का कैसे क्या क्या हिसाब किताब होता है। और ये आपके एग्जाम में ज़्यादा आएगा, ये एक थोड़ा सा जो अभी तक हमने सीखा है उससे थोड़ा सा लेवल अच्छा वाला है, तो इसको अच्छे से समझ लेना, ठीक है। तो यहाँ पे कैलकुलेशंस बहुत हैं, अच्छे से समझना है कैसे कैसे क्या क्या होगा। तो सबसे पहले देखते हैं purchase goods from Vijay. Vijay से हमने चालीस हज़ार रुपये के गुड्स परचेज किए हैं,
जिस पे लग रहा है आईजीएसटी बारह परसेंट, ठीक है, आईजीएसटी कितना लग रहा है, बारह परसेंट लग रहा है at ten percent trade discount, दस परसेंट ट्रेड डिस्काउंट है, तीन परसेंट कैश डिस्काउंट है। अब आगे इन्होंने लिखा half of the amount paid at the time of purchase, तो जब परचेज किया तो हाफ ऑफ द अमाउंट यानी जो भी अमाउंट हमने विजय को टोटल देना है उसका आधा हमने उसी टाइम पे कर दिया, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या होगा। तो भाई सबसे पहली चीज परचेज हमारा एक एक्सपेंस है, अभी इतनी देर से हम क्या कर रहे हैं यही तो सीख रहे हैं। तो परचेज आपको पता चल चुका है कि परचेज का हमारा एक्सपेंस है, डेबिट हो जाएगा। और मैंने आपको क्या बताया हुआ है, अगर आपने जीएसटी वाला सेशन देखा होगा तो उसमें मैंने आपको बताया कि परचेज डेबिट तो परचेज पे लगने वाला टैक्स भी डेबिट होगा। और परचेज पे कौन सा टैक्स लगता है बेटा, इनपुट जीएसटी लगता है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, input IGST. Again I am repeating, जिन्होंने जीएसटी का वन शॉट नहीं देखा आई बटन को जाकर चेकआउट कर लीजिए, बहुत सारी चीजें हैं जो आपको अभी सीखनी है, तो उस वीडियो में आप जब पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छे से चीजें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। अब मैंने आपको अभी अभी बताया कि जो ट्रेड डिस्काउंट है वो रिकॉर्ड नहीं होता, तो चालीस हजार रुपये का अगर लिस्ट प्राइस है, एमआरपी जो भी आप जानते हो, चालीस हजार रुपये का बताएगा भाई जो आप गुड्स मांग रहे हो वो चालीस हजार रुपये के। हमने कहा दस परसेंट ट्रेड डिस्काउंट लेंगे, तो दस परसेंट कितना होता है चालीस हजार का, चार हजार रुपये। तो चार हजार माइनस किया तो क्या है, छत्तीस हजार रुपये आ गया। तो जो डील जो हो रही है, परचेज जो हम कर रहे हैं, वो डीलिंग जो है वो किस पे हो रही है बेटा, छत्तीस हजार रुपये पर हो रही है कि छत्तीस हजार रुपये का सामान दोगे तो हम ले लेंगे, नहीं तो हम नहीं खरीद रहे हैं। तो उसने बोला कि भाई दस परसेंट ट्रेड डिस्काउंट दे देते हैं, चलो। तो छत्तीस हजार रुपये बेटा क्या है हमारे लिए, ये हमारे लिए हमारा डीलिंग प्राइस है, यानी परचेज हमने चालीस हजार का नहीं छत्तीस हजार रुपये का किया है, चालीस हजार नहीं लिखा जाएगा कहीं पे भी। और ये जो चार हजार का ट्रेड डिस्काउंट है वो भी कहीं रिकॉर्ड नहीं हुआ है, ठीक है। तो ये हमें समझ में आ गई बात। अच्छा जी, अब और आपको क्या समझना है कि जिस अमाउंट पे डील हुआ है उस पे ही जीएसटी लगेगा, ठीक है। जिस अमाउंट पे जो डील हो रहा है, छत्तीस हजार रुपये पे डीलिंग हो रही है तो इसी पे जीएसटी लग जाएगा। तो छत्तीस हजार का बारह परसेंट अगर हम निकालते हैं तो क्या आएगा, zero two and four forty three. तो ये क्या है, जीएसटी हमारा आ रहा है चार हजार तीन सौ बीस रुपये, चार हजार तीन सौ बीस रुपये। तो टोटल अमाउंट क्या देना है, टोटल अमाउंट हमें, जो टोटल अमाउंट हमें देना है वो है छत्तीस हजार प्लस चार हजार तीन सौ बीस रुपये, दैट इज चालीस हजार तीन सौ बीस रुपये हमें पे करने हैं। अब इन्होंने बोला चालीस हजार तीन सौ बीस रुपये पे करने हैं और तीन परसेंट कैश डिस्काउंट है। तो बेटा जब कैश पेमेंट की जाती है उस पे डिस्काउंट दिया जाता है, ना कि पूरे अमाउंट पे हम देंगे। तो इन्होंने जब आधा ही कैश देना है तो जो आधा अमाउंट है उसी पे कैश डिस्काउंट दिया जाएगा। और कैश डिस्काउंट को हम क्या करते हैं, रिकॉर्ड भी करते हैं। तो क्या करेंगे, तो पहले तो भाई देखो हमें समझ में आधा पैसा दिया आधा पैसा नहीं दिया, इसका मतलब क्या है कि हाफ अमाउंट से हमारा जो विजय है वो हमारे लिए क्या बन जाएगा, क्रेडिटर बन जाएगा। क्या बन जाएगा, क्रेडिटर बन जाएगा। तो लिखो विजय, विजय क्रेडिट हो गया और हाफ अमाउंट हमने पे कर दिया, तो कैश हमारा एक असेट है, असेट कम होती है तो क्या होता है, असेट कम होती है तो हम क्रेडिट करते हैं। विजय हमारा क्या है, लाइबिलिटी है, क्रेडिटर क्या है, एक लाइबिलिटी है, तो लाइबिलिटी इंक्रीज होती है तो हम क्रेडिट करते हैं। सारे रूल बेटा यहाँ दिमाग में बसे होने चाहिए, इतनी प्रैक्टिस कर लो। सर कैसे याद करें, हमें तो याद नहीं होता। बेटा प्रैक्टिस एकमात्र रास्ता है, उसको याद करोगे तभी बात बनेगी। और जो ये हाफ अमाउंट बचा उस पर अभी डिस्काउंट भी दिया जाना है, तो मैंने, मैंने परचेस किया और अब मुझे पैसा देना है, तो मेरे को अगर पैसा कम देना पड़े यानी डिस्काउंट मुझे रिसीव हो रहा है, और जब जब डिस्काउंट हो मिलता है तो डिस्काउंट जो मिल रहा है, जो डिस्काउंट हम रिसीव कर रहे हैं वो हमारी इनकम है। मैंने आपको बताया कि जो इनकम होती है ना वो रिसीव की जाती है, यहाँ पे डिस्काउंट तीन परसेंट रिसीव हो रहा है, तो इनकम हमेशा क्या होती है, क्रेडिट होती है। तो लो भाई टू डिस्काउंट रिसीव्ड अकाउंट, आ रही है बात समझ में? तो अब ये देख लो कि चालीस हजार तीन सौ बीस का आधा, ठीक है, आधा डिवाइडेड बाय टू, तो क्या होगा, बीस, चालीस का आधा बीस, तीन सौ बीस का आधा एक सौ साठ। तो विजय जो है हमारे डेटर बना बीस हजार एक सौ साठ रुपए से, और बीस हजार एक सौ साठ रुपए अब कैश देने की बारी आई, तो उसने बोला कि भाई मैं इस बीस हजार एक सौ साठ रुपए पर तीन परसेंट डिस्काउंट लूंगा, कैश डिस्काउंट, ठीक है। तो बीस हजार एक सौ साठ, तीन सौ साठ तो नहीं बोला मैंने, एक सौ साठ पे तीन परसेंट डिस्काउंट, तो तीन से मल्टीप्लाई करो, जीरो और एट फोर जीरो सिक्स, और डिवाइडेड बाय सौ है तो दो, दो जीरो है ना, तो दो पॉइंट बाद, दो डिजिट बाद पॉइंट लगा दो, तो ये क्या आ रहा है छह सौ चार दशमलव आठ जीरो रुपये। तो इसको राउंड ऑफ करके मैं ऑलमोस्ट क्या है बेटा, ऑलमोस्ट ये छह सौ पाँच रुपये है। क्या है, छह सौ पाँच रुपये। अब बीस हजार एक सौ साठ रुपये में से छह सौ पाँच रुपये का डिस्काउंट मिल गया, तो डिस्काउंट माइनस कर दो तो बाकी जो बचा वो हम पे कर रहे हैं। तो बीस हजार एक सौ साठ, मैंने बोला ना कैलकुलेशन काफ़ी अच्छी खासी है, में से छह सौ पाँच रुपये डिस्काउंट मिल गया, तो माइनस करने पे क्या आया, पाँच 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 नौ एक, उन्नीस हज़ार नौ सौ पच, उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचपन आया। तो उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये हमने क्या किया बेटा, हमने इसको पे किया है, और छह सौ पाँच रुपये हमें क्या मिला है, डिस्काउंट मिला है। ठीक है, नरेशन आप लिख लोगे, ठीक है, आप नहीं लिख पाओगे तो मैं लिख देता हूँ, being goods purchased from Vijay.
with IGST at the rate 12%, ठीक है, and half of the payment made after 3% cash discount. जैसी आपको English ठीक ठाक सी नॉर्मल सी आती है वैसे आप नरेशन लिख सकते हैं, ऐसे परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को ये बहुत मेन थी, बहुत इंपॉर्टेंट थी, तो ये भी हमने जर्नल एंट्री सीख ली। कोई भी दिक्कत है, फिर से मैं कह रहा हूँ, कोई भी दिक्कत है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछिए भाई, आपका हक बनता है, ठीक है, आपका ही चैनल है। चलिए फिर एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आते हैं। यहाँ पे हमें क्या सीखने को मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे हमें सीखने को मिलेगा बैड डेट और बैड डेट रिकवर्ड। सर ये बैड डेट होता क्या है? डेट का मतलब उधार, बैड मतलब जो बहुत बुरा लगता है। कौन सा उधार हमें बुरा लगता है? कि मैंने किसी को उधार दिया, सामान बेचा और वो पैसा लेके भाग गया, बुरा तो लगेगा ही भाई, वो बैड डेट होता है। तो ये जो पैसा लेकर भाग गया इंसान, ये मेरे लिए क्या है? ये एक्सपेंस ही तो है, लॉस ही तो है। और एक्सपेंसेस या लॉस हो वो क्या होते हैं? डेबिट होते हैं। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। तो लिखा है 15,000 ड्यू फ्रॉम राम, राम से हमें 15,000 रुपये लेने थे, ड्यू मतलब उससे लेने थे। आर नॉट रिकवरेबल, अब वो रिकवर नहीं हो सकते, नहीं लिए जा सकते, यानी राम तो पैसा लेके भाग गया। तो बैड डेट है हमारा क्या है? एक्सपेंस है। तो पहली एंट्री हम क्या कर लेते हैं, बैड डेट क्या हो जाएगा बेटा हमारा? एक्सपेंस, एक्सपेंस हो जाएंगे डेबिट। तो बैड डेट अकाउंट डेबिट, ठीक है। और राम हमारा डेटर हुआ करता था जो बैड निकला, तो इसलिए अब राम हमारे डेटर नहीं रहा, हमारे डेटर कम हो गए। तो वो क्या, क्या होगा बेटा? डेटर एक असेट है, असेट कम होती है तो क्या करते हैं? क्रेडिट करते हैं, ठीक। तो यहाँ पे 15,000 रुपये का यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, हो गया। फिर यहाँ पे लिखना बीइंग है ना बैड डेट रिकॉर्डेड, ऐसे लिख लेना, ठीक है। या फिर लिख लेना being amount due from Ram not recoverable, है ना, ऐसा कुछ करके लिख रहा, नरेशन नहीं लिख रहा, थोड़ी जगह का अभाव है। फिर लिखा है Mohan has owed two twenty thousand has become insolvent. एक मोहन नाम का इंसान था जिस, जिससे हमें, जिसको हमने उधार दे रखा था 20,000 रुपए का, अब वो इंसॉल्वेंट हो गया, यानी कंगाल हो गया, दिवालिया घोषित हो चुका है। ही पेज, वो क्या दे रहा है? 50 पैसे दे रहा है इन अ रुपी। बेटा ये स्टाइल होता है बताने का, ऐसा नहीं 20,000 रुपए में से सिर्फ 50 पैसे देगा, ये कह रहा है कि हर, हर एक रुपए में से सिर्फ 50 पैसे दे पाएगा। दैट मीन्स एक रुपए का 50 पैसे कितना परसेंट होता है? 50% होता है, यानी 20,000 का भी वो 50% दे पाएगा in full settle, full and final settlement. तो ऐसे में क्या होगा कि भाई 50% तो हमें पैसा मिलेगा और 50% नहीं मिलेगा। हमने इसको उधार दिया था तो ये 50% बैड डेट होगा हमारा। तो हम यहाँ पे बैड डेट लिखेंगे। दूसरे, दूसरी एंट्री जो हमसे पूछा बैड डेट अकाउंट डेबिट, ठीक। और हमें कैश भी मिल रहा है, कैश एक असेट है, असेट बढ़ेगी तो क्या करूंगा मैं, डेबिट टू मोहन। अब देखो मोहन से हमें 20 में से 10,000 नहीं मिले जो बैड डेट हो गए, और 10,000 मिल गए। तो अब फाइनली हमारा जो मोहन था 20,000 रुपये का डेटर, वो अब डेटर नहीं रहा, बात खत्म। एंड लास्ट में आती है थर्ड एंट्री, हमने ये नॉर्मल सीख ली, हमने फुल सेटलमेंट वाली भी सीख ली इंसॉल्वेंट के केस में। फिर आता है received cash rupees five thousand for a bad debt, कि भाई एक बैड डेट था जो पहले राइट ऑफ हो चुका है, यानी हमने बुक्स ऑफ अकाउंट से हटा दिया, बाय बाय टाटा कर दिया, अब वो नहीं है। अब कौन था कौन नहीं था पिछले साल की बात है, उससे 5,000 मिले भाई, उसको भाई फील हुआ होगा यार मैंने इसका पैसा मार लिया, अच्छा तो नहीं किया है ना, बद्दुआ लेके क्या फ़ायदा, चलो इसको पैसा लौटा देते हैं। तो इसने आकर के 5,000 रुपये दिया। तो अब उस इंसान का नाम लिखने की जरूरत नहीं, क्योंकि वो बुक्स ऑफ अकाउंट से राइट ऑफ हो चुका है। राइट ऑफ होने का मतलब मिटा दिया गया है, खत्म कर दिया है, बुक्स ऑफ अकाउंट में वो है ही नहीं। तो अब हम क्या करेंगे, 5,000 रुपये को, हाँ, ये अब हमारी इनकम है तो कैश बढ़ेगा भाई, कैश अकाउंट डेबिट टू, अब बैड डेट रिकवर, पैसा रिसीव हुआ है, बैड डेट जो बहुत बुरा उधार दिया था हमने वो अब रिकवर हो गया है, तो वो बैड डेट रिकवर हमारी क्या हो जाएगी, इनकम हो जाएगी, बैड डेट रिकवर अकाउंट कितना, 5000। ठीक है, तो हमने ये भी कर लिया। तो आई होप समझ में आ गया होगा। और बेटा देखो जर्नल एंट्री का ना सच बताऊं तो कोई अंत नहीं है, बेसिक बेसिक मैंने आपको बता दी है। अब आगे और प्रैक्टिस सेशन लाएंगे, कमेंट करके बताइए भाई आपको प्रैक्टिस करवानी कितनी है, आप है ना, आपकी डिमांड होगी तो फटाफट से आ जाएगी वो वीडियो। आप पहले क्या चाहते हैं तो वो आप मुझे भेजिए, मैं आपको क्या कहते हैं वो सारी चीज़ें बताऊंगा, सारी चीज़ें पढ़ाऊंगा। इस जर्नल एंट्री हर जितनी भी ट्रांजैक्शन होती है हर ट्रांजैक्शन की जर्नल एंट्री है, जैसे चैरिटी की भी जर्नल एंट्री होती है, गुड्स अगर हमारे गोडाउन में गुड्स रखे थे, स्टॉक रखा था, उसमें आग लग गई, उसकी भी जर्नल एंट्री होती है। तो हर चीज़ की जर्नल एंट्री होती है। तो एक वीडियो के अंदर सब कुछ संभाल लेना बहुत मुश्किल है, क्योंकि कोई ना कोई जर्नल एंट्री रह ही जाएगी। तो हमने ऑलमोस्ट बहुत बेसिक्स जो चीज़ें हैं वो हमने कवर करी हैं। आई होप आप लोगों को ये वन शॉट अच्छा लगा होगा। हमने हर तरीके से इसको कंप्लीट करने की कोशिश करी। कोई भी प्रॉब्लम रह जाती है, कोई भी प्रॉब्लम आती है, आपको कन्फ्यूजन होती है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछिए। और अगर ये सेशन अच्छा लगा है आप लोगों को तो आप क्या करेंगे भाई, इतना तो मेरे लिए कर सकते हो ना, लाइक करना है और सभी इलेवेंथ क्लास के स्टूडेंट्स के साथ शेयर करना है और उन बच्चों के साथ भी शेयर करना है जो बड़े हो चुके हैं लेकिन अभी भी जादू का वेट कर रहे हैं, मतलब जर्नल एंट्री नहीं आती, बड़े हो चुके हैं फिर भी, तो उनको भी शेयर कर सकते हो और कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दीजिए इस क्लास को लेकर। और अगर आप नया है इस चैनल पर तो इसको सब्सक्राइब करना तो भाई बनता है, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए सब चीज़ें आ रही हैं जो आपके करियर के लिए, आपकी पढ़ाई के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आई होप वीडियो अच्छी लगी है तो सब ये सारे काम आप कर ही देंगे। और मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and keep growing.